दोस्तों, palak paneer तो हम अक्सर घर में बनाते ही रहते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि घर में पनीर नहीं होता और आपके पास palak पड़ी हुई है। तो आज हम palak की बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाने वाले हैं। आज हम lasooni palak बनाएंगे। Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए दोस्तों, इस बहुत ही टेस्टी सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। Lasooni palak बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो बंच palak के लिए थे और इन्हें दो से तीन बार अच्छे से मैंने साफ़ पानी से वॉश कर लिया था। उसके बाद हमने इसके मोटे वाले जो डंठल थे उन्हें हमने हटा दिया है और अब हम palak को बॉईल करेंगे। तो यहाँ पर एक बर्तन में मैंने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें आधा छोटी चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी डालने से palak का हरा कलर, ग्रीन कलर ऐसे ही बना रहेगा। तो अब हम इसमें palak डाल देंगे और इसे बॉईल करेंगे। Palak को दो से तीन मिनट के लिए हमें अच्छे से बॉईल करना है या फिर palak जब तक अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए आप इसे तब तक बॉईल कर लीजिए, यानी कि इसे ओवर कुक नहीं करना है। दोस्तों, जब हम इसे ओवर कुक कर लेते हैं तो palak का कलर चेंज हो जाता है। तो देखिए, दो से तीन मिनट के लिए हमने इसे हाई फ्लेम पे बॉईल कर लिया है। Palak सॉफ्ट हो गया है। गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और अब हम palak को तुरंत ही ठंडे पानी में डाल देंगे। तो यहाँ पर एक बर्तन में हमने थोड़ा सा ठंडा पानी और उसमें थोड़े से आइस के टुकड़े डाल दिए थे और तुरंत ही आप palak को इस तरह से ठंडे पानी में डाल दीजिए। इससे palak का कुकिंग प्रोसेस जो है वो रुक जाएगा और palak का कलर भी ख़राब नहीं होगा। तो देखिए, और palak ठंडा भी जल्दी से हो जाएगा। तो देखिए, palak ठंडा हो गया है। तो अब हम इसे पीसेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक ग्राइंडिंग जार ले लिया है। तो सारे palak को आप यहाँ पर डाल दीजिए। हमें यहाँ पर palak के अंदर जो भी पानी था वो नहीं डालना है। तो चलिए अब हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि palak को हमने बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाया है इसका, इसे हल्का दरदरा ही रखा है। तो चलिए अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने कढ़ाई को गैस पे रख लिया है और इसमें दो बड़े चम्मच देसी घी डाल देंगे। दोस्तों, आप इस सब्जी को देसी घी में या फिर सरसों के तेल में बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। जैसे ही घी गर्म हो जाता है हम इसमें आधा छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। जैसे ही जीरा ब्राउन हो जाता है हम इसमें lahsun डाल देंगे। सात आठ कलियां lahsun की जिन्हें हमने बारीक काट लिया था वो डाल दीजिए। आप lahsun को क्रश करके भी डाल सकते हैं। तो इन्हें हल्का सा भून लीजिए, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिए। तो चलिए अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक काट कर यहाँ पर डाल दिया है और अब हम प्याज को भूनेंगे। गैस का फ्लेम आप यहाँ पर मीडियम कर सकते हैं। प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो जाए और इसका कच्चापन चला जाए तो तब तक हम प्याज को चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिए, हमने प्याज को इस तरह से भून लिया है और हल्का सा कलर चेंज हो गया है।
अब यहाँ पर एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च को क्रश करके हमने डाल दिया है। दोस्तों दो तीन हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को हमने क्रश कर लिया था, वो आप यहाँ पर डाल दीजिए और इन्हें भी लो फ्लेम पे चलाते हुए हल्का सा भून लीजिए। तो देखिए हमने इसे भून लिया है। तो अब हम इसमें एक चम्मच बेसन डाल देंगे। दोस्तों पालक में एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए तो यहाँ पर हम इसमें एक चम्मच बेसन डाल रहे हैं और बेसन को भी अच्छे से भून लीजिए। और यहाँ पर आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिए। बेसन का कच्चापन चला जाए तो आप इसे चलाते हुए अच्छे से भून लीजिए। दोस्तों जैसे ही ये भुन जाता है तो बहुत अच्छी सी खुशबू इसमें से आने लगती है। तो यहाँ पर बेसन को हमने भून लिया है। तो अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने बारीक काट कर यहाँ पर डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए। चलिए अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून धनिया पाउडर डालकर मिक्स कर लीजिए और मसालों को भून लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, लेकिन दोस्तों नमक का इस्तेमाल यहाँ पर आप कम ही कीजिए क्योंकि पालक के अंदर भी नमक होता है। तो डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम इसे ढक कर पकाएंगे ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो हमने इसे एक मिनट के लिए ढककर लो फ्लेम पे पका लिया है और आप देख सकते हैं कि मसाले ने ऑयल को अच्छे से रिलीज़ कर दिया है। मसाला अच्छे से पक चुका है। मसाले को अच्छे से पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी सब्ज़ी टेस्टी बनती है। तो चलिए अब जो हमने पालक पीस कर रखा था उसे आप यहाँ पर डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पालक जो है काफ़ी ज़्यादा थिक है, तो इसमें मैंने आधा कप पानी इस तरह से डाल दिया है और इसे मिक्स कर लीजिए। पानी यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार भी डाल सकते हैं कि जैसी आपको ये सब्ज़ी पतली या गाढ़ी पसंद है उस हिसाब से डाल दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने आधा कप पानी डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए ढक कर लो फ्लेम पे पकाएंगे, क्योंकि दोस्तों अगर आप इसे खुला पकाएंगे तो पालक के बहुत सारे छींटे ऊपर को आते हैं। तो इसे कवर कर देते हैं और इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो देखिए हमने इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लिया है। तो अब हम इसमें मलाई डाल देंगे। यहाँ पर हमने दो से तीन बड़े चम्मच दूध की ताज़ा मलाई ली है। दोस्तों दूध बॉईल करने के बाद जो उसके ऊपर मलाई आ जाती है वही हमने इसके अंदर ऐड की है। इससे इस सब्जी का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम है तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अब हम इसे ढक कर लो फ्लेम पे पाँच से छः मिनट के लिए और पका लेंगे। तो देखिए पाँच से छः मिनट के लिए हमने इसे और पका लिया है। तो अब हम इसमें आधा छोटी टीस्पून गरम मसाला डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पालक का हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है और यहाँ पर पालक बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं और अब हम इसके लिए तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पर गैस के ऊपर एक पैन रख लिया है और इसमें हम एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल देंगे। जैसे घी गर्म हो जाता है आधा टीस्पून जीरा डाल दीजिए और साथ ही हम यहाँ पर तीन चार लहसुन की कलियों को बारीक काट कर डाल देंगे और इन्हें लो फ्लेम पे भून लीजिए। और जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाता है हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च को तोड़कर इस तरह से डाल देंगे और यहाँ पर देखिए तड़का तैयार है। तो बस आप इसे palak के ऊपर डाल दीजिए और इस तड़के को डालने से इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी Lasooni palak बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आपको रेसिपी पसंद आती है, वीडियोस अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई और आसान रेसिपी के साथ। Thanks for watching.